नमस्कार। परिवार में रिश्ते कैसे टूटते हैं, अपने सगे संबंधियों और अपने करीबी से रिश्ते कैसे टूटते हैं, भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गीता में बताया है कि इन पांच कारण से आपके सगे संबंधियों के बीच में रिश्ते बिगड़ जाते हैं, आपके अपने करीबियों के बीच में रिश्ते बिगड़ जाते हैं, आपके अपने परिवार में भाइयों के बीच में रिश्ते बिगड़ जाते हैं। इन पांच कारण से भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब परिवार साथ में रहता है ना तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब वही परिवार बिखर जाता है ना और एक दूसरे के शत्रु बन जाते हैं ना तो बहुत खराब लगता है। परिवार को हमेशा साथ रहना चाहिए। और ये पांच कारण आप जरूर जानना कि इस वजह से आपके रिश्ते खराब हो जाते हैं, आपके रिश्ते टूट जाते हैं। और वो कारण क्या है जो भगवान श्री कृष्ण ने गीता में बताए हैं, वो ये है। नंबर वन, दूसरों के फैसलों का सम्मान न करना। आप परिवार में रहते हो तो हो सकता है कि आप बड़े, आपके बड़े बुजुर्ग अच्छा फैसला लेते हैं आपके लिए, लेकिन आप उनका सम्मान नहीं करते हो, आप उनके फैसले को नहीं मानते हो और आप अलग चलने की राह चलने, चलते हो। हो सकता है कि वह राह आपके लिए गलत हो, फिर भी आप चलते हो और आप अपने बड़े जो लोग हैं उनकी बात नहीं मानते हो और एक दिन आपको नुकसान उठाना पड़ता है और आपके परिवार भी बिखर जाता है, आपका परिवार भी टूट जाता है, आपके सिर्फ एक फैसला न मानने के कारण। तो जीवन में कभी-कभी कुछ बड़े लोग आपके परिवार में हैं और वो अगर आपको अच्छा निर्णय देते हैं, अच्छी राय देते हैं, अच्छा फैसला देते हैं, तो उनका सम्मान करना, क्योंकि जो आपके करीबी होते हैं ना, जो आपके सगे संबंधी होते हैं ना, जो आपके परिवार में खास होते हैं ना, बड़े होते हैं ना, वो कभी आपको गलत राय नहीं देते, बस आपके समझने का फेर होता है। सेकंड, दूसरों का हक मारना, ध्यान रखना। अगर आपने परिवार में अपने भाइयों का हक मारा, अपने सगे संबंधियों का हक मारा, तो ध्यान रखना आपका रिश्ता कभी लंबा नहीं चलेगा। दुर्योधन ने अपने भाइयों का हक मारा, दुर्योधन अपने भाइयों की जमीन जायदाद भी छीनना चाहता था, तो इस कारण क्या हुआ? इस कारण उनका पूरा परिवार बिखर गया और दुर्योधन को बहुत बड़ी मौत मिली उसको। तो किसी भी कंडीशन में, किसी भी सूरत में मेहनत करना, जी तोड़ मेहनत करना, लेकिन अपने भाइयों का हक कभी मत मारना, दूसरों का हक कभी छीनने की कोशिश मत करना, वरना आपका यह परिवार बहुत जल्दी बिखर कर टूट जाएगा, वो कभी भी लंबा नहीं चलेगा आपका परिवार। अपने परिवार के सदस्यों के बीच में ईर्ष्या और द्वेष मत रखना।
अगर आप अपने परिवार में अपने भाइयों से ईर्ष्या रखते हो, अपने सगे संबंधियों से ईर्ष्या रखते हो, तो अगर ध्यान रख, आपको कोई भी करीबी हो उससे भी अगर आप ईर्ष्या रखते हो तो आपकी वो ईर्ष्या एक न एक दिन आपको जलाकर राख कर देगी। क्यों? क्योंकि आपके मन में तो ईर्ष्या भरी हुई है, द्वेष भरा हुआ है कि यार नहीं यार, मेरा भाई इतना आगे क्यों बढ़ रहा है यार, उसने ऐसा कैसे कर लिया है, वो कैसे गाड़ी लाया है यार, वो उसने कैसे बंगला बना दिया है, अरे यार उसने अपनी मेहनत से बनाया है, जो किया उसने अपने मेहनत के बल पे भी किया। आप ईर्ष्या क्यों करते हो, आप द्वेष क्यों करते हो? यही ईर्ष्या और द्वेष एक दिन आपके परिवार को बिखेर देगी और एक दिन आप अकेले पड़ जाओगे। इसलिए अपने परिवार के बीच में, अपने सगे संबंधियों के बीच में और अपने करीबी के बीच में कभी भी ईर्ष्या और द्वेष मत रखना। जब रिश्ते की मर्यादा हो जाए पार, ध्यान रखना, रिश्ते में हंसी मजाक और छोटा मोटा गुस्सा चलता है, लेकिन आप कभी-कभी आपकी हंसी मजाक सामने वाले का अपमान बन जाती है, तो ऐसी हंसी मजाक कभी मत करना। दुर्योधन एक बार जब द्रौपदी के महल में जाता है तो द्रौपदी दुर्योधन का मजाक उड़ाती है, कहती है कि अंधे का पुत्र अंधा। और यही मजाक एक दिन द्रौपदी को बहुत भारी पड़ती है और खुद द्रौपदी पश्चाताप करती है कि मैंने तो मजाक में कहा, लेकिन श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसी मजाक कभी मत करना जो सामने वाले की अपमान बन जाए। हाँ, मजाक वो हो जिसमें दोनों हंसे, दोनों एंजॉय ले, लेकिन ऐसी मजाक मत करना कि एक तो हंसे और एक अपमान सहन करे। ऐसी मजाक जीवन में मत करना। ऐसी मजाक करोगे ना तो आपका परिवार कभी लंबा नहीं चलेगा, आपके रिश्ते नाते बहुत जल्दी टूट जाएंगे और आप बिखर जाओगे। फिफ्थ और लास्ट, अपने अनुसार किसी को जीने के लिए मजबूर मत करना। ध्यान रखना, परिवार होता है, परिवार में 10-15 सदस्य होते हैं, सबकी अलग-अलग राय होती है, सबकी अलग-अलग थॉट हो-, होती है। किसी को अपने अनुसार जीने के लिए मजबूर मत करना। आप हो, चलो ठीक है, आप बहुत अच्छे हो तो कभी ये मत करना तेरे को ये करना चाहिए, मैं ये कर रहा हूं तो भी तेरे को भी ये करना है, मैं वहां जा रहा हूं तो तेरे को भी वहां चलना है। हर फैसला सामने वाले के ऊपर मत थोपना, थोड़ा बहुत तो उसे अपने विवेक से भी काम लेने देना। अगर आप उसको अपने हर फैसले मानने को मंजूर करोगे ना तो वह एक दिन आपसे दूर चला जाएगा, एक दिन वो आपसे अपना रिश्ता तोड़ देगा और हो सके कि एक दिन वो आपका दुश्मन भी बन जाए। इसलिए अपने अनुसार किसी को जीने के लिए मजबूर मत करना। हाँ, उसे अच्छी बातें कहना, उसे कहना कि तुझे इस रास्ते पे चलना चाहिए, उसे, उसे अच्छी एडवाइस जरूर देना।
उसे अच्छे रास्ते पर चलने के लिए प्रोत्साहित जरूर करना, लेकिन सामने वाले अपने सगे संबंधी या अपने परिवार में भाई को या किसी को भी मजबूर मत करना अपने अनुसार चलने को। अगर ये आपने किया ना तो आपका रिश्ता बहुत जल्दी टूट जाएगा। तो भगवान श्री कृष्ण ने यह पांच कारण बताए हैं। इस कारण से अपने सगे संबंधियों, करीबी और रिश्तेदारों से रिश्ते जल्दी टूट जाते हैं। इसलिए आप भी ऐसा करते हो ना तो मत करना, क्योंकि रिश्ते बहुत मुश्किल से मिलते हैं और बहुत मुश्किल से लंबे चलते हैं।